Hello everyone, I am Aastha, welcome करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. आज का video SSC CHSL examination से रिलेटेड है। कल भी मैंने एक वीडियो अपलोड किया था SSC CHSL का, जिसमें टीयर फर्स्ट का जो सिलेबस रहेगा, माइनस मार्किंग रहेगी कि नहीं, पूरा डिटेल आपको टीयर फर्स्ट के बारे में दी गई थी। आज के video में हम tier second and tier third examination के बारे में देखेंगे, क्योंकि ये जो सिलेक्शन प्रोसेस है SSC CHSL ये थ्री टीयर में होता है, tier first, second and third. So आज के इस video में हम tier second and tier third के बारे में डिस्कस करेंगे, जानेंगे। इसके अलावा क्या सभी पोस्ट, जो भी पोस्ट रहती है SSC CHSL के द्वारा जो भर्ती की जाती है, क्या सभी पोस्ट के लिए ट्वेल्थ पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं आ, किसी भी सब्जेक्ट से, या इनमें भी पोस्ट वाइज कुछ डिफरेंट रहता है, वो भी हम video में डिस्कस करेंगे। साथ ही इसमें लैंग्वेजेस को लेकर के रहता है कि टाइपिंग जो मांगी जाती है वो हम किस लैंग्वेज में देंगे, हिंदी या इंग्लिश में, या हम अदर किसी लैंग्वेज में दे सकते हैं। तो ये कुछ पॉइंट्स रहेंगे जो कि हम इस video में डिस्कस करेंगे। और हाँ, skill test या typing test जो रहेगा वो आपका कहाँ होता है। सो, अगर आप SSC CHSL की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि इसका notification बहुत ही जल्द आने वाला है, फरवरी फर्स्ट वीक में इसका notification आने के चांसेस हैं। अगर आप इसकी तैयारी कर रहे हैं तो आपको इसकी नॉलेज होना चाहिए। सो video का एंड तक देखिएगा। चलिए अभी हम जानते हैं कि SSC CHSL का टोटल पोस्ट कौन कौन सी होती है जिन पर भर्ती की जाती है। SSC CHSL के द्वारा lower division clerk, junior secretariat assistant, postal assistant and sorting assistant and data entry operator post पर भर्ती की जाती है, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर में जो भी डिपार्टमेंट्स आते हैं, मिनिस्ट्रीज आती हैं, वेरियस डिपार्टमेंट में इन पदों के लिए भर्ती की जाती है अलग अलग डिपार्टमेंट में, ओके, जो कि ट्वेल्थ पास कैंडिडेट के लिए रहती है। अब हम एलिजिबिलिटी देखेंगे। तो वैसे तो आप सभी जानते हैं कि जो CHSL examination है वो ट्वेल्थ पास कैंडिडेट के लिए है, तो कोई भी ट्वेल्थ पास कैंडिडेट ये एग्ज़ाम दे सकता है, लेकिन पोस्ट में थोड़ा बहुत डिफरेंट है, किस पोस्ट के लिए क्या रिक्वायरमेंट है वो हम इस video में देखेंगे। एलडीसी यानी lower division clerk, junior secretariat assistant, postal assistant, sorting assistant and data entry operator, इन सभी पोस्ट के लिए आपका ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है। आप ट्वेल्थ पास हैं किसी भी सब्जेक्ट से, यहाँ पर सब्जेक्ट मायने नहीं करेगा, आप किसी भी सब्जेक्ट से हैं तो आप इन पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं, आप SSC CHSL exam दे सकते हैं। अब आप कहेंगे कि मैंने सारे पोस्ट के नेम आपको यहाँ पर बता दिए और सभी के लिए ट्वेल्थ पास मांगा गया है, फिर मैं जो बार बार आपको रिपीट कर रही थी कि कुछ पोस्ट बाय डिफरेंट है वो किस पोस्ट के लिए है, क्योंकि यहाँ पर मैंने सारी पोस्ट के नेम ले लिए। तो चलिए अब हम वो भी देख लेते हैं।
सो, यहाँ पर जिस पोस्ट के लिए डिफरेंट रिक्वायरमेंट है, क्वालिफिकेशन डिफरेंट है, वो है डाटा एंट्री ऑपरेटर की पोस्ट, क्योंकि डाटा एंट्री ऑपरेटर की पोस्ट डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में रहेगी। लेकिन जो data entry operator grade A की post C and A G department में जो आती है, comptroller and auditor general of India के जो ऑफिसेज हैं, उसमें जो पोस्टिंग रहेगी डाटा एंट्री ऑपरेटर की, उसके लिए ट्वेल्थ पास आपका साइंस सब्जेक्ट से होना चाहिए, साथ में आपका मैथमेटिक्स हो, आपका जो साइंस है और उसमें आपका मैथमेटिक्स सब्जेक्ट हो, देन आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। क्योंकि डाटा एंट्री ऑपरेटर तो अलग अलग डिपार्टमेंट्स में भर्ती होगी, सो यहाँ पर सिर्फ इस डिपार्टमेंट के लिए रिक्वायरमेंट ट्वेल्थ साइंस से मांगा गया है, मैथमेटिक्स से। ओके, बाकी की जो भी पोस्ट रहेंगी सभी के लिए ट्वेल्थ पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकेंगे, ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकेंगे। अब यहाँ पर डिफरेंट पोस्ट रहती हैं तो जो भी प्रेफरेंस वगैरह रहता है तो उसमें अगर आपका साइंस से ट्वेल्थ है तो, तो आप सभी पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। अगर अगर आपका साइंस से ट्वेल्थ पास यानी मैथमेटिक्स से आपका ट्वेल्थ पास नहीं है तो आप बाकी की जितनी भी पोस्ट हैं सभी के लिए हैं, डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए भी हैं, लेकिन सी एंड ए जी जो डिपार्टमेंट है, जो ऑफिसेज हैं, इनको छोड़ करके अदर डिपार्टमेंट्स में आपकी पोस्टिंग हो जाएगी। ओके, सो ये छोटा सा डिफरेंट था क्योंकि यहाँ पर जो पोस्ट रहेंगे हैं सभी के लिए लगता है कि ट्वेल्थ पास है, तो जो कमेंट आ रहे थे कि क्या सभी पोस्ट के लिए ट्वेल्थ पास अप्लाई कर सकते हैं, तो यहाँ पर जो डिफरेंस था एक छोटा सा पोस्ट को लेकर के वो मैंने आपका यहाँ क्लियर किया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं SSC CHSL का जो टीयर सेकंड होता है उसके बारे में अब हम जानेंगे। तो जो टीयर सेकंड जो आपका लेवल है, एग्जामिनेशन रहेगा, वो आपका रहेगा डिस्क्रिप्टिव पेपर। डिस्क्रिप्टिव पेपर रहेगा जो कि पेन एंड पेपर मोड पर होगा। हंड्रेड मार्क्स का ये रहता है, जिसका आपको टाइमिंग जो ड्यूरेशन है वो वन आवर का दिया जाता है, एक घंटे की आपको टाइमिंग दी जाती है। इसमें राइटिंग ऐसे, लेटर एंड एप्लीकेशन, और इसको क्वालिफाई करने के लिए आपके कम से कम तैंतीस परसेंट लाना रिक्वायर्ड है। हंड्रेड मार्क्स का है, सो आपको थर्टी थ्री जो मार्क्स हैं वो आपको लाना ज़रूरी है। एंड आप ये जो पेपर है डिस्क्रिप्टिव पेपर रहता है, ये आप हिंदी और इंग्लिश किसी भी लैंग्वेज में दे सकते हैं, जो भी आपका मीडियम हो। नेक्स्ट हम देखेंगे टीयर थर्ड। जो टीयर थर्ड रहेगा इसमें आपका skill test होता है और typing test होता है, जो कि आपको कंप्यूटर पर देना होता है। अब कुछ पोस्ट के लिए skill test रहेगा, कुछ पोस्ट के लिए typing test रहेगा, जो कि हम आगे डिस्कस करेंगे। ये जो एग्जाम है टीयर थर्ड जो रहेगा आपका, ये क्वालिफाइंग नेचर का रहता है। अब क्वेश्चन आता है कि skill test या typing test आपको कहाँ होगा, किस सिटी में होगा, कहाँ पर आपको ये देना होगा। तो जो भी कमीशन के रीजनल ऑफिसेज जिन सिटीज़ में होंगे वहाँ पर आपका ये टेस्ट होगा, skill test और typing test. ओके, चलिए नेक्स्ट हम देखेंगे skill test. पहले हम देख लेते हैं किस पोस्ट के लिए रहता है।
Skill test for DEO data entry operator. Data entry operator post के लिए आपको यहाँ पर skill test देना होगा, जहाँ पर स्पीड 8000 की डिप्रेशन पर आवर्स रहेगी, जो कि आपको कंप्यूटर पर करनी होगी। 8000 की डिप्रेशन प्रति घंटा की स्पीड से। ड्यूरेशन 15 मिनट का रहेगा, यानी 15 मिनट की टाइमिंग रहती है। और अगर हम बात करें सी एंड ए जी की, डाटा एंट्री ऑपरेटर की जो post C and A G department में रहेगी, ऑफिस में रहेगी, उसके लिए जो स्पीड रिक्वायर्ड है 15,000 की डिप्रेशन पर आवर कंप्यूटर पर ही होगी, लेकिन यहाँ पर आपकी स्पीड 15,000 की डिप्रेशन रिक्वायर्ड है और ड्यूरेशन भी सेम है 15 मिनट का। तो जिस तरह से डाटा एंट्री ऑपरेटर की अदर डिपार्टमेंट्स में एंड सी एंड ए जी में जो डिफरेंस क्वालिफिकेशन के लिए रखा गया है कि ट्वेल्थ साइंस से होना चाहिए, मैथमेटिक्स से, उसी तरह skill test में भी आपको थोड़ा सा डिफरेंस यहाँ पर देखने को मिलेगा। ओके, नेक्स्ट अब हम बात करेंगे typing test की। तो typing test किन पोस्ट के लिए रिक्वायर्ड रहता है? तो typing test आपके लिए L D C, J S A, P A and S A के लिए होगा और ये आप मीडियम हिंदी और इंग्लिश किसी भी मीडियम में, जिस भी मीडियम से आपने अपनी क्वालिफिकेशन की है आप उसमें टाइपिंग कर सकते हैं। इंग्लिश में अगर आपने की है तो इंग्लिश के लिए 35 word per minute and Hindi के लिए 30 word per minute speed required है। अब ये जो मीडियम है, हिंदी में टाइपिंग करेंगे या इंग्लिश में टाइपिंग करेंगे या आप कैसे डिसाइड करेंगे, आपको कैसे पता चलेगा? तो यहाँ पर जो notification आएगा उसमें क्लियरली दिया होता है कि जो भी मीडियम आप एप्लीकेशन फॉर्म में आप मेंशन करते हैं, जब आप अपनी एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते हैं तो आप जो मेंशन कर देते हैं आपका मीडियम कौन सा है, उसी में आपको typing test देना होता है। ओके, सो Friends, आज हमने SSC chsl examination का tier second and tier third के बारे में हमने डिस्कस किया और सारे पॉइंट्स क्लियर किए। इसके पहले जो कल वीडियो अपलोड किया था उसमें हमने टीयर फर्स्ट का फुल डिटेल syllabus जाना था एंड उसमें भी नेगेटिव मार्किंग रिलेटेड जो भी टीयर फर्स्ट के पॉइंट्स थे वो सारे हमने क्लियर किए थे। सो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, हेल्पफुल रहा होगा। SSC chsl का जो एग्जामिनेशन है और अगर आप ये एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो आपको ये दोनों ही वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। टीयर फर्स्ट के बारे में आपको पूरी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी किस तरह से होता है। टीयर सेकंड एंड थर्ड के बारे में भी आपको फुली डिटेल मैंने इस video में दे दिया है। सो अगर आपने फर्स्ट वीडियो विजिट नहीं किया है, लिंक आपको आई बटन पर दे दूंगी, वहां से विजिट कीजिएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और चाहे तो आप इसको शेयर भी कर सकते हैं। Thank.